हलो नमस्कार दाहोब टारो में आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है और हम यहां रीडिंग कर रहे हैं सिंग राशी याने लियोस के लिए कि उनकी लव लाइफ में उनके रिलेशनशिप में क्या चेंजिस जून 2022 में आने वाले हैं कैसा रहेगा जून 2022 उनकी लव लाइफ में क्या फीलिंग्स रहेंगी आपके आपके पार्टनर के लिए क्या फीलिंग्स रहेंगी आपके पार्टनर की आपके लिए क्या ओवरॉल एनर्जीज रहेंगी इस रिष्टे की और फिर हम लास में एक सेशन ऐसा भी करेंगे कि आपके रिलेशनशिप का पास्ट क्या थ प्रेजिंट क्या है और फ्यूचर क्या हो सकता है यह डिटेल प्रेडिक्शन है और जॉडियक साइन के अकॉर्डिंग मैं रीडिंग करने वाली हूं सिंगराशी सो डेफिनेटल यह आप से कनेक्ट होगा आप से रसुनेट होगा प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजेगा और हम बहुत लंबा इंट्रेक्शन नहीं करते और स्टार्ट करते हैं रीडिंग सबसे पहले दिखते हैं सिंगराशी की आपके पॉसंद की आपके लिए जो ओवराल एनरजी रहने वाली है चून के महिने में वो क्या होगी ठीक है सो यहां से मैं तीन कार्ट पुल करूँगी पहला कार्ट बताएगा आपके पॉसंद की अनरजी आपके लिए दूसरा कार्ट बताएगा आपकी अनरजी उनके लिए और तीसरा कार्ड बताएगा ओवराल रिलेशनशिप की अनर्जी और राइट चले सु स्टार्ट करते हैं रीडिंग, प्लीस उनिवर्स, प्लीस डिवाइन पावर प्लीस पिरिट गाइस, प्लीस गाइद कीजे पॉर्स, सिंगराशी जो भी ये रीडिंग देख रहे हैं सिंगराशी के हैं उनके रिलेशनशिप की अनर्जी इस क्या रहने वाली है सो वी हैव सेवन चाक्रा आर्केंजल यूरल, नमबर फॉटीवन ओके वी हैव एंजल ऑफ स्ट्रेंड, नमबर फिफ्टी क्या बात है आप ही की राशी का कार्ड आ गया और आ रहा है कि आपकी अनर्जी क्या है उनके लिए भाई आप तो अपने बिल्कुल राशी के स्वामी हो रहे हो इस समय चलिए, ओबरॉल एनर्जी भी देख लेते हैं फिर मैं आपको बताते हूँ वाव वमेन होल्दिगे हार्ड ब्यूटिफू आनर्जी अनर्जी अन्जेल नंबर है यहाँ आपके सामने नंबर फॉर्टी फॉर्ड रूर्टी नंबर भी दिख रहा हो हमारे पास यहाँ पे तीनो कार्ड के अंदर भी ट्रिपल फॉर्टी आ गया है क्योंकि यह आपके लिए significant हो सकता है, छीक है, and 8 number, या 3 number भी मुझे आपके लिए significant दिख रहा है, 8 या 3. So, Singhrashi, अगर overall energies की बात करूँ मैं याँ पे, so, जैसा की मैंने बोला भी, आपकी energies is relationship में काफी strong है, छीक है, but वो न मुझे emotional नहीं दिख रही, मुझे practical दिख रही है, क्योंकि Leo आगया, तो वो एक craziest person दिखा रहे है, कि strong personality दिखा रहा है, कि love life में जो भी situation है, आप उसके लिए ready हो, positive हो, और strongly हो, मतलब strong कहने के मतलब ही कि दो चीज़े हो सकती है, अगर बहुत loving energy आपकी तरफ आएगी, तो आप बिल्कुल उसको उतना ही return back करके, और love को बिल्कुल एक होता है, equal given take कर रहे हो, अगर आप separation में हो, तो भी आप strongly खड़े हो वहाँ पे, और practicality के साथ, उस situation को handle कर रहे हो, जो उनके महीने में, कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं, emotional होकर के, या कुछ बहुत जादा love में, romantic होकर के, मैं आपको action करते हुए, नहीं देख रही है, इस महीने में, then we have seven chakra, जो कि मुझे कह रहा है कि आपकी person की नजर आप पे है, इस पूरे महीने, आपके actions, आपकी बाते हैं, आप क्या reactions दे रहे हो, किस बात पे, उनका पूरा observation है आप पे, और अगर अगर आप लोग married हैं, जो कि बात करे हो, अगर आप दौनों married हैं, तो यहाँ पे कुछ intimacy के scene भी मुझे दिख रहे हैं, कि yes, आपके person आपसे पे एक तम क्योंकि एक fire energy आप, पैशनेट love दिख रहे हैं, आपके person की तरफ से आपका, और इसी निशाएद यहाँ पे women holding है heart है, कि कोई आपको प्यार offer कर सकता है, इस महीने एक, दो दिन ऐसे हो सकते हैं, जब आप बह person की आपके लिए क्या feeling रहने वाले हैं, यह तो energies थी, बतलब यह ऐसा हो सकता है, कि उनकी energies हो, लेकिन आपने action लों से show नहीं करें, चिक है, अब हम देखता है, टारो से, कि actually में उनकी क्या feeling, intention रहेगी आपके लिए, प्रीस universe, प्रीस divine cover, प्रीस spirit guys, प्रीस गाइड कीजे, for my viewers, Singh Rashi की person की partners, उनके लिए कैसा feel करने वाले हैं, जूम दो हजार पाइस में, So, we have night of wands, okay, तो देखो, wands आगया यहाँ, आपके person fiery energy में है, आपके person definitely है, wands fire sign है, मैंने आपको यही कहाँ पहले भी, वो एक fiery approach रखेंगे, वो काफी passionate आपके लिए feel करेंगे, अगर अब भी separation है, वो आएंगे आपकी तरफ, बात नहीं कर रहे हैं, तो करेंगे, कोई ना कोई action आपकी तरफ लेंगे यह person, लेकिन इस person की energy is not temporary है, यह reliable person नहीं है, ठीक है, कभी आते हैं, कभी नहीं, ठीक है, अपनी मर्जी से बात करते हैं, अपनी मर्जी से जिस तरह से behave करना होता है, वैसे करते हैं, काफी moody हैं, लेकिन जून के महीने में मुझे आपक practical हो रहे हैं, सिंग राशी की भई, अब आपको इस समझ में आ गया है, yes, four of swords, separation तो होगा, बाचीत बंध हो सकती है, आपकी इस person से, बिलकुल, the wheel of fortune आ गया है, आपके और क्या चाहिए, भई, चले, seven of cups, bottom energy भी दिखा देती हूँ, queen of pentacle, आपके person जो है, वो काफी independent हो सकते हैं, ठीक है, काफी popular personality है, और अगर ये आपकी wife के लिए है, आप एक male हो और अपनी बीबी के लिए देख रहे हो था, आपकी जो wife है, ये वो definitely working है, ठीक है, queen of pentacle आपके लिए है, आपके पार्टनर की आपके लिए क्या फीलिंग है, उसमें मुझे यसा लग रहा है कि आपकी पार्टनर जैसा कि मैंने काहा कि वो आपकी तरफ अप्रोच ले सकते हैं, ठीक है, आपकी पार्टनर आपके वर्प्रेस से भी रिल इस परशन से इस परशन और आपकी रेलेशनशिप में थोड़ा सा गैप आसकता है, ठीक है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि कोई गैप नहीं आए, लेकिन ये परशन आपके लिए बहुत सोचने वाले है, जून के वाहिने में ये परशन आपको बहुत जादा सोचेंगे, ब एक नए मर्जी से आपकी लाइब में आते हैं, जब आपके लाइफ से चले जाते हैं, जो हो सकता है कि जब आप इनको प्राक्टिकल रियक्शन दो और बहुत जादा उनके ऊपर कोड़िपेंदन नहीं हो नगी आपकी तो ये परसन थोड़ा सा ओवर्थिंग कर सकते है, यह आपको समझ नहीं पा रहे, ठीक है, जुन के माइने में, मैं कोई ऐसे पर्टिकुलर नहीं कहरी बद यहाँ पे इस परसन के एनर्जीस में थोड़े से डाउट्स लगए है, इस परसन को आपके डाउट हो रहा है, इस परसन को आपके एनर्जीस से जो चीजें चाहिए है वो उसे नहीं मिल रही रियक्शन में, तो यह थोड़े से डाउट्फुल हो सकते हैं, थोड़े से गन्फ्यूज हो सकते हैं आपको ले करके, आपके इंटेंशन को ले करके इस जुन के माइने में, क्योंकि यह परसन खुद बहुत से प्यार करना पसंद है, यह खुद के पर ध्यान देते हैं, आप लोग मैरेट कपल हो सकते हो हैं, क्योंकि फोर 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 नेरिस का कार्ड है, तो यह परसन स्टेबल है, तो इस परसन को आपसे कुछ नहीं चाहिए, इस परसन को आपसे इमोशन चाहिए, लेकिन आप सिंग राशी इस महिने उन्हें वो इमोशन नहीं दे रहे हो, चीक है, तो डेफिनिटली पोरसन थोड़े से ओवर थिंक कर सकते हैं इस रिष्टे के बारे में, और गफ्यूज हो सकते हैं, एक सेकिंड ओपिनियन इनके दिमाग में आ सकते हैं, कि आप सही हो या नहीं, चीक है, आपके साथ आगे बढ़ा जाए या न सकते हैं पहले तो, दैन जेमिनाई लीब्रा एक्वेरियंस दिख रहे हैं और कैंसर स्कॉपियन पाइशन दिख रहे हैं वैसे यहां पर टॉरस वर्गो प्रिकॉन भी आ रहा है तो यहां पर बारा साइन आ रहे हैं लेकिन स्टिल यह तो हैं मेजर ली तो, नाव लेट्स कि हम आपकी एनर्जी इस महिने अपने पार्टनर के लिए और इस रिष्टे के लिए क्या रहेंगी क्योंकि आपकी एनर्जी तो, एक्छिली काफी प्रैक्टिकल दिख रहे हैं बट एक्षंज देख लेते हैं आपके, क्या करने वाले हुआ, ओके, वी हद तो आपके पार्टनर आपके बारे में सोच रहे हैं बलकि आप भी इनके बारे में सोच रहे हो और डेफिनेटली कोई पॉज आ सकता है आपके बीच में लेकिन एक न्यू बिग्निंग भी हो जाएगी विद इस अफ पैंटिकल Queen of Pentacles अगें देख रहे हों आप Queen of Pentacles Queen of Pentacles बिलकुर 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 और बार्टम एनरजी है पेज अप सोड्स की आपकी एनरजी ऐसी है सिंग राशी कि आप इस परसन को ना दिखानी रहे हो अपने आप स्टॉंग बने वे हो प्रैक्टिकल अप्रोच रखे वे हो लेकिन जब यह परसन आपसे नहीं है आपकी लाइफ में आपकी लाइफ से दूर है तब आप इने चेस करोगे कैसे चेस कर कर ओगे उनलाइन ओनलाइन इनको सर्च करोगे उनलाइन यह क्या करण रहे है इनके काम पे नजर रखना और यह सब यह इस परसन के अनरजी आरी आपके लिए इसलिए आप दौनों की अनरजी में पोर आफ सोड सार है चीक है कहीं ना-कहीं और यह परसन जो है वो क्वीन पेंटिकल की एनरजी में, कोई नो कोई financial matter आपको बांध रहा है आप इनको queen of pentacle देखते हो और ये भी अपने आपको queen of pentacle मानते हैं, जरुरी नहीं, अगर ये male है तो भी इनको पता है कि इनकी पास stability है और इनकी stability आप इनसे नहीं चाहिए ये अपने आप में साथ dependent है, जो भी है तो इनको आपसे कुछ नहीं चाहिए, इनको आपसे एक true sense चाहिए तो ये ऐसा हो सकता है कि आप सोचो कि ये काम में कोई हल्प चाहते है, ये काम में भी independent है, ये financially भी independent है ये person fully independent है चीक है और आप से कुछ नहीं चाहते है ये person आप से सिफ और सिफ अच्छा बात करना एक emotion connection चाहते है लेकिन वो आपकी approach में इन्हें इस महीने नहीं दिख रहा तो ये थोड़े से observe कर रहे हैं, overthinking कर रहे हैं और same as you आप इस person को wait कर रहे हो चीक है, इस person को आप एक approach दोगे भी इस person की तरफ आप एक proposal रख भी सकते हो इस person की तरफ आप खुद से आगे बढ़के जा भी सकते हो, चीक है, क्योंकि आप मुझे यह आप स्टॉक करते वे भी दिख रहे हो लेकिन आपकी approach से इंगराशी positive है, यह person थोड़े से confused हो रहे है क्योंकि उन्हें वो चीजें नहीं दिख रही आपके लिए तो overthinking आप दौनों के उसमें लग रही है कि आप दौनों दूसरे के बारे में बहुत सोच रहे हो सही गलत के तराजू पे तोल रहे हो जिस person के बारे में आप सोच रहे हो वो बहुत in out होते हैं क्योंकि वो बहुत dependent नहीं है आप पे उनकी अपनी एक दुनिया है तो वो अपने हिसाब से आते जाते हैं आपको शायद यह चीज पसंद नहीं आती चीक है लेकिन आप भी यह जानते हो कि वो आपके dependent नहीं है उनकी अपनी identity है सो आप भी उनका wait कर रहे हो बट Ace of Pentacles का card मुझे कह रहा है कि आप चाहते हो कि उनकी तरफ जाओ उनको approach करो और अगर आप approach कर पारते हो तो आप करोगे अभी हम और card देखेंगे आप स्टॉप तो कर रहे हो इस परसन को इस परसन के बारे में जानना पूरी चीछ चाहते हो चीक है और देख लेते हैं अब हम कि और क्या सब हो सकता है इस जून के महीने में यह तो आप लोगों की energies थी एक दूसरे के लिए now overall यह महीने में आपकी लव लाइफ में क्या सब हो सकता है सिंग राशी let's check we have magician so मुझे लग रहा है कि आप में से काफी लोग जो है एक अप्रोच लेंगे इस रिष्टे की तरफ सिंग राशी justice okay justice आगया यहां पर किसी Leo को किसी Gemini Mythun को या किसी तुला राशी को आप डील कर रहे हो seven of cups again लब तीन डेक यूज करते है न तो भी कुछ cards तो same आजाते हैं तो उनके energies तो हमें मानने ही चाहिए full देख़ए एक new beginning इस relationship में हो की और आप खुद एक control लेने वाले हो इस relationship में चाहां तक मैं देख पा रहे हूँ ठीक है इस relationship में आप खुद आओगे खुद एक वो करोगे bottom energy भी दिखा देती हूँ three of swords so third party situation के कोई issues हो सकते हैं याँ पे nine of pentacle यहाँ queen of pentacle है यहाँ nine of pentacle है and queen of pentacle wow see see the cards queen of pentacle queen of pentacle and queen of pentacle tino dex queen of pentacle आप रही है so काफी independent wives आ रहे हैं यहाँ पे एक एकदम free souls हो दौनों को एक दूसरे की dependency नहीं है ठीक है singhrashe कुछ ऐसा नहीं है सरिष्टे में जो की बांत रहा है दूसरे से ठीक है बस चाहते हो एक दूसरे के साथ रहना वो दिख रहा है ना तो physical level पे ना attraction ना financially कोई किसी से बंधावा नहीं है जुडावा नहीं है किसी को किसी की जरूरत नहीं है emotion चाहते हो एक दूसरे से रहो मिलनी रहे क्योंकि काफी confusion है काफी mess है यहाँ पे third party हो सती है कोई ना कोई involved ठीक है और ऐसा भी हो सकता है कि third party finance हो क्योंकि queen of pentacle बहुत बार आ रहा है तो कुछ पैसे से related issue भी हो सकता आप लोगों के बीच में ठीक है so overall ली में को क्या दिख रहा है justice जो है ना वो card बताता है karma के बारे में कि आप इस relationship में बहुत जादा expectations मती रखो इस particular महिने में इसको control करने की कोशिश करोगे तो नहीं कर पाओगे देखो आप magician के हाथ में भी एक sword है और इसके हाथ में भी sword है ठीक है so the thing is कि आप इस relationship को control करना चाहते हो सिंगराशी आप अपने तरीके से चलाना चाहते है आप manipulation अच्छा करते हो या करते होंगे इस रिष्टे में लेकिन यह जो आपका manipulation है ना इसने उस सामने वाली party को या आपके partner को थोड़ा सा confuse कर दिया है इस रिष्टे में new beginning होगी नई शुरुवात होगी आप से कहा जा रहा है कि या जो सकता है इन तीन राश्यों के तो बहुत स्ट्रॉंग दिख रहे है और सोर्ड की आनरची आरी है जैमिना लीबर एक्वेरियस की आरी है यह पर स्ट्रॉंग नी ठीक है यही मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि new beginning हो सकती है इस रिष्टे में आपको खुद को अप्रोच करने पड़ेगी लेकिन थोड़े से अपने पैटर्न बदलने पड़ेंगे तरीके बदलने पड़ेंगे ठीक है क्योंकि आपकी पोसन गन्फूस्ट है आपके साथ आना चाहिए या नहीं नाव लेट्स चेक कि आपके रिलेशन्शिप का पास्ट क्या था प्रेज़ेंच क्या है और फ्यूचर क्या हो सकता है और राइट चलिए तो स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन पॉर पास्ट प्रेजिंट फूचर पीस स्परिड गाइज पीस उनिवर्स पीस गाइड कीज़े इस रिश्टे का प्रेजंट क्या है, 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 इस रि present क्या है okay wow we have soulmate number 41 इस रिश्टे का future क्या है चली we have time for a nap and fork in the road विल्कुल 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 यही हो सकता था चली so start करती हूं with this yin card ठीक है आपकी relationship का past क्या था मुझे लगता है जैसे इस relationship में past में एक जो person था वो receive कर रहा था चीक है और एक ही person किये जा रहा था किये जा रहा था relationship में maybe यह आप हो सकते हूं सिंग्राशी और क्योंकि receiving का card आ रहा है so for me यह आपके partner हो सकते हैं कि हो सकता है उन्होंने इस relationship में बहुत दिया और आपने सिर्फ receive किया हाला कि यह vice versa energy हो सकती है हम क्योंकि सिर्फ past के बारे में पता कर रहे है one card reading है तो यह किसी से भी resonate हो सकती है कि यह तो आप ही इस रिष्टे में बहुत जादा कर रहे थे आपके partner involved नहीं थे यह one sided था और या फिर आपके partner ने बहुत किया लेकिन तब आप राजी नहीं थे और आप involved नहीं थे इस रिष्टे में ठीक है और सामने वाले के emotions को हमेशा से ही दबाया गया ऐसा हो सकता है ठीक है यह past की energy आ रही है जो कि बहुत positive नहीं है positive ऐसे हो सकती है कि कुछ लोगों के लिए यह हो सकता है कि आपको कुछ करना ही नहीं पड़ा सब कुछ उन्हों नहीं किया ठीक है relationship में अच्छा भी उन्होंने किया तो आपके लिए कुछ भी नहीं था आपके अराम से जब उनकी energy अच्छी थी क्योंकि आपके पहले भी का कि आपको पहले भ खराब हुआ तो उन्होंने भाप कुछ होड़ दिया आपको लगा कि कुछ नहीं है इस रिष्टे में आपने अपनी तरफ से ना तो रिष्टे को बनाने की कोशिश की ना कुछ देने की कोशिश की आप बैठे वे जो आ रहा था आपकी तरफ उसको हैंडिल कर रहे थे ऐस शुक की कुछ पर पास्ट में हो सकता है या सेम ऐसा आपके पार्टन के साथ हो सबता है आप यह सब कर रहे थे ठीक आप हुप आप अप समझ कए होगे होगे प्रेजंट क्या है? प्रेजंट अपकी सूल मेट के आरी है तो मुझे लग रहा है जैसे प्रेजंट सिच्वेशन में आपका ये मानना है कि इस परसन से आपका कोई डिवाइन कनेक्शन है या आप लोग मिले हो तो कोई क्योंकि आपने इस एनरजी में कुछ नहीं दिया फिर भी आप लोग जो है वो एक कमपैंशन्शिप जो है वो फील करते हो एक ग्रोथ फील करते हो एक लव फील करते हो इस परसन से जबकि आपको पता है कि आपने कुछ इस रिलेशन्शिप में नहीं दिया फिर भी वो परसन आपके लिए अवेलेबल रहते हैं तो आप इस रिलेशन्शिप में एक फ्रेंशिप भी जैसे स्टार्टिंग में पास्ट में आप शायद इंवाल नहीं थे लेकिन आपको लगता है कि कि he or she is your friend वो आपके दोस्त हैं और आप उनसे कुछ भी कह सकते हो आप उनसे कभी भी मदद ले सकते हो तो एक फ्रेंशिप जो है वो आप इस परसन के साथ प्रेजेंटली फील करते हो ठीक है आपको अच्छा लगता है आप gratitude शो करते हो universe को कि यह परसन आपको मिला जिसके ल और ऐसा भी लगता है आपको कि इस परसन ने आपके अननर कुछ data करता Time कि आप अपने दो बदेखने अपने अपको बदो या अपने अंदर कु सुधार करो या इस परसन ने आपको कोई डायरेक्शन दे दिया ऐ ऐसी वाली कि एक शोल में इसी हाते हαι है जया हाते हैं झी पहले आपने आपको बाउंडरी लाइन कर गए कि कौन है क्यों मुझे बदलना चाहते है मैं नहीं बदल सकता इनके लिए लेकिन आप प्रेजिन में आपके अपके अनरजी ऐसी है कि आप उसके लिए बदलना चाहते हो और आपको लगता है कि आप काफी चेंज हो गए हो सो आप इनको अपने मितलब companionship इनसे फील करते हो आपको लगता है कि हाँ ये दोस्त है आपका अच्छा ऐसी वाले फील आपको आती है future क्या है इस relationship का so देखो future में दो कार्ड आ रहे हैं पता नहीं मैं तो कार्ड एक ही चाहरी हूं लेकि मैंने पहले भी रीडिंग की तब भी दो कार्ड आए आपके लिए भी दो कार्ड आ रहे हैं और दोनों कार्ड जो है ये time for a nap और walk in the road दोने मुझे कह रहे हैं कि इस relationship के future में आपको जल्दबाजी नहीं करनी है चीक है तो for example आप देखोगे कि पहले आप इस रिष्टे में थे नहीं सिंगराशी अब आपको friendship फिल हो रही है फिर आप अगर उससे जादा आगे बढ़ना चाहो तो thing is कि कोई ना कोई blockages है यहां पे कोई ना कोई pause है यहां पे वो चाहे आपका finance हो चाहे आपका controlling करने का तरीका हो चाहे आपका ना समझी कहलो कुछ है जो कि आपको अभी direction नहीं दे रहे universe आप एक crossroad पे खड़े हो कि आपको इधर जाना है या नहीं जाना है तो जब तक आपको वो signal नहीं मिलता तब तक आप इस रिष्टे में आगे मत प जब हम यहां पर बात करें तो यह तीन महीने के अनरजी है तो तीन महीने के लिए तो आपको यह स्पैसिफिकली कहा जा रहा है कि अभी आप कोई भी decision मत को क्योंकि जब भी यह दिल के मैटर्स होते है तो कोई जल्दबाजी आपको नहीं करनी चाहिए अगर आपको लगता तो चीजे पनेंगी नहीं इसलिए मैं आपको यह गाइडन्स दे रही हो कि अभी पेशन्स के साथ अपने हाट के डिजायर्स को हैंडल करो इस पर्टिकुलर टाइम पर और एक बर री थिंक करो एक बर जो चीजें आपके सामने प्रेजेंट में अप डवलप हो रही है उन पास या तो चॉइस हैं या आपको चॉइस पर ध्यान देना चाहिए आप नहीं दे रहे हो कुछ ऑप्शन पर ध्यान तो युनिवर्स आपको कह रहे हैं कि अभी कुछ एवैलुएट करने की ज़रूरत है अभी कुछ चॉइस आने वाली है या अल्रेडी है उनकी तरफ ध जान दो ठीक है थोड़ा सा डीपर लेवल पर जाओ और म्यूच्वली पर आगे बढ़ना लेकिन यह जो टाइम है वो रस्पॉंसिब्लिटी निभाने का है डिशिशन लेने का नहीं है ठीक है और आपको कोई रॉंग चॉइस आप ना ले लो उसके लिए यह का जा रहे है कि थोड़ा सा फोल्ड़ान कर लो ठीक है क्योंकि यह आपको यह भी कह रहा है कही अध्य है कि कुछ त्रोथ भी पता चलने बाकी है कुछ सचाईयां भी आएंगी दीरे-दीरे सामने है तो थोड़ा सा गॉंश्व डिशिशन लेना है और गॉंश्व डिशिशन लेने के ल So, कोई भी decision बनाने से पहले, अपने हाट को थोड़ा सा time दो कि वो चीजों को observe कर पाए, लोगों को समझ पाए और फिर decision लो, all right? So, ये message मुझे हैं, आपके लिए मिल रहा है, 24 number, 13 या 4 number, 6 number, 41 या 5 number और 2 number भी आप लोगों के लिए significant हो सकता है. This is all for you, Singh Rashi, I hope या आप से resonate होगा, please channel को like और subscribe किजिएगा, thank you so much reading देखने के लिए, bye-bye.